So hello guys, welcome back to my new video. तो आज हम बात करेंगे हड्डियों के ढांचा के बारे में। समझ नहीं आया? मुझे भी समझ नहीं आया था जब मैंने पहली बार इसका कंटेंट देखा था। तो आज हम बात करेंगे shubh skeleton के बारे में। अगर तुम इसे नहीं जानते तो ये साइंस लैब में रखने वाला एक स्केलेटन है जिसके यूट्यूब चैनल पे एक महीने के अंदर ही 2.5 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए। अब कोई ये मत कहना कि हड्डियों का ढांचा उर्फ स्केलेटन ने यूट्यूब के सीईओ के ऊपर काला जादू कर दिया है।
I don't know.
तो चलो देखते हैं इस हड्डी के ढांचा के वीडियोस को। व्यूज के लिए क्या क्या करना पड़ रहा है। एनीवेज चलिए देखते हैं।
तो गाइस यार welcome back हो गया सभी लोगों का
अरे स्केलेटन भाई, तुम पहली बार वीडियो देखने आए हो, इसका मतलब ये नहीं कि हर कोई पहली बार आया हो।
बात तो सही है।
लाखों लोग हैं जो डेली व्लॉग देखते हैं।
शुभ व्लॉग्स में। और आज भाई बहुत ही ज्यादा खुशखबरी का दिन है।
अबे शादी तय होना गुड नहीं बैड न्यूज होता है। वैसे भी एक हड्डियों के ढांचा को इंसानों की फीलिंग कहाँ समझ आएगी।
Hey guys, good morning, welcome to my new vlog.
किसी नासा के साइंटिस्ट ने कहा था हमेशा 99% लोगों के बारे में सोचना चाहिए, 1% नहीं। वैसे स्केलेटन में दिमाग नहीं होता, फिर भी तुझे बता दूं कि सौरभ के जो 99% व्यूअर्स है वो सुबह ही देखते हैं। तो किसी स्केलेटन के कहने पे क्या सुबह 6 बजे ब्रेकफास्ट की जगह डिनर और गुड मॉर्निंग की जगह गुड नाइट बोलना चालू कर दे, और कोई कमेंट नहीं करेगा कि मैं इसको बॉडी शेमिंग कर रहा हूँ।
क्यों नहीं?
बॉडी शेमिंग करने के लिए बॉडी भी तो होना पड़ता है ना, ये तो सिर्फ हड्डियों का ढांचा है।
अभी गाइस सुबह के 10:25 हो रहे हैं।
मैं बताता हूँ क्या करना है। अपने घर के छत पे जा और वहां से गिर के मर जा। पर ये तो ऑलरेडी मरा हुआ है, कोई बात नहीं, दोबारा मर जा। अगर इंडियन सीरियल्स में एक लड़का लड़की की शादी 5-6 बार हो सकता है तो एक मरा हुआ स्केलेटन सिर्फ दूसरी बार नहीं मर सकता क्या?
क्यों नहीं?
हेलो गाइस, मैं हूं।
अरे पांचवी फेल भूतिया कबाड़, भूतिया बोला है, कुछ और मत सुन लेना। इसे इंट्रो कहते हैं जो तू चाहकर भी नहीं कर सकता।
इस चीज के ऊपर नहीं बोलने का बिल्कुल।
पानी बचा।
एक्टिंग हो या ओवर एक्टिंग, ये लोग कुछ तो कर रहे हैं ना, तेरे से तो वो भी नहीं हो पाएगा। खुद तो लोगों के सामने बोल भी नहीं सकता और जो बोल सकता है उसको तो ओवर एक्टिंग बोल रहा है।
पूरे डूबने चाहिए ना।
अबे वो आलू है, तेरा कोई रिश्तेदार नहीं जिसे मारने पर तुझे बुरा लगे। इतना ही प्रॉब्लम है तो जा जाके कंबल ओढ़ के सो जा, दूसरों के वीडियोस क्यों देखता है। इसने बिन बोले रोस्ट करने में किसी को नहीं छोड़ा, कैरी से लेकर चेरी, बस राइमिंग हो रहा था इसीलिए बोल दिया। triggered insaan से लेकर sourav joshi सबको निपटा चुका है ये।
मेरे को लगा कि मेरे को पहले से पुरानी साइकिल चलानी पड़ेगी, सौर तक सड़ी हुई, तो सौर चलाते थे अपने बचपन।
वो सड़ी हुई मत बोल भाई, उस टाइम पे वैसी ही मिलती थी।
फिर
अरे पांचवी फेल स्केलेटन सुन, दूसरों के हर बात पे गलती बाद में निकालना, पहले सही से स्पेलिंग तो सीख क्या। लगता है क्लास के इंग्लिश टीचर का फ्रस्ट्रेशन आके यूट्यूबर्स के ऊपर ही निकालता है।
Welcome back to our channel.
तू पहली बार आया है, इसका मतलब ये नहीं कि हर कोई पहली बार आया हो। इसको कुछ और लिखना नहीं आता, हर किसी के इंट्रो पे सिर्फ पहली बार आया है लिखता फिरता है। अब मैं तुझसे कहूंगा, किसी ने पूछा तुझसे?
Guys, by the way, this video is sponsored by Cred.
तुझे नहीं मिलता इसका मतलब क्या, जिसको मिलता है वो भी ना बनाए। स्पॉन्सरशिप पाने के लिए इंसानी थोबड़ा दिखाना पड़ता है जो तेरे पास है नहीं, और स्केलेटन के थोबड़े से स्पॉन्सरशिप मिलता नहीं।
गजब बेइज्जती है।
Welcome back to another game play video. तो
अबे इसका बैलगाड़ी तो पहली बार आया हूं मैं ही अटक गया है। तू आया ही क्यों, किसने बोला था तुझे आने के लिए?
अरे तू जा रही।
इससे आगे भी थोड़ा लिखना सीख ले।
What's up guys, कैसे आप सभी लोग?
अबे इस हड्डी के ढांचा को ज्यादा सुनाई देता है क्या? उसने आप लोग बोला डेडिकेटेडली, तुझे नहीं। और एक बात सुन, तेरा ओपिनियन किसी ने पूछा क्या?
नहीं। पीयूष ने कैसी चाय बनाई है?
तुझे बड़ा पता है चाय के बारे में, कभी टेस्ट भी किया है? किसी बुजुर्ग ने कहा है कि बिना नमक के पकवान और बिना बात के ज्ञान कभी नहीं देना चाहिए। सॉरी सॉरी, ये बहुत बुरा था पता है, पर तुम वर्ड पे ध्यान मत दो, तुम भावनाओं को समझो।
अभी गाइस सुबह के 10:25 हो रहे हैं, अभी अभी जस्ट उठा हूँ मैं।
स्केलेटन है, स्केलेटन की तरह रहे, टिपिकल इंडियन मम्मी बनने की कोशिश मत कर। नींद हमारा पहला प्यार है, इसको लेके मजाक नहीं। So that's it for today guys. Channel को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बता दो। एंड नीचे गेमिंग चैनल का लिंक मिल जाएगा, जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर दो। उसमें ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं एंड और भी बहुत सारे वीडियोस आएंगे। एंड जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत ही जल्द, बाय।